लगातार हो रही बारिश से लोगों को अभी भी राहत मिलती नहीं दिखाई दे रही है और पिछले कुछ दिनों से बारिश की वजह से लोगों का जन जीवन पूरी तरह से अस्तिवियस्थ हो गया है और इसी बीच मौसम विभाग ने फिर भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है मौसव भाग ने कहा है कि मुंबई और गुजरात के कई लाकों में करीबी अरब सागर में कम दबावाला शेतर बना हुआ है और इस कारण अगले 24 घंटों के अंदर कुछ राजियों में भारी बारिश हो सकती है मौसव भाग ने इसको लेकर अलर्ट जारी कर दिया ह मौसव भाग के रिपोर्ट के मताबए कर शनिवार को गुजरात के सौराश्ट और कच्छ के हिस्से में भारी बारिश हो सकती है और अंडमा, निकोबा, नागालेंड, मनिपुत, मिजोरम, तृप्रा, गुजरात, महराश्र, कोकन, गोवा, तमिलनाडू और पॉंडिचेर प्रती घंटा की रफ़तार से हवाएं चलेंगी ऐसे में गुजरात और महराश्ट के तटी लाके में मजवारों को समुदर में ना जाने के लिए कहा गया है इसके पहले भी मौसम विभाग ने यूपी के सोला जिलों में भारी बारिश को लेकर चेतामनी जारी की थी और अब एक बार फिर मौसम विभाग ने गुजरात और महराश्ट के कई जिलों में भारी बारिश के चेतामनी जारी की है subscribe our channel and press the bell icon for more updates